CNE News में आप सभी का स्वागत है और अब लेते हैं खबर विशेष की ये खबर। निष्पक्ष और निर्भीक पत्रकारिता के लिए आप सभी सहयोग करें। पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश में अल्पसंख्यकों पर हो रहे अत्याचारों के खिलाफ चंडीगढ़ भाजपा के उपाध्यक्ष और सनातनी रामवीर भट्टी के बयान से बवाल खड़ा हो गया है। रामवीर भट्टी ने CNE News से बात करते हुए कहा कि अब समय आ गया है कि बांग्लादेश को टुकड़े टुकड़े कर देना चाहिए और एक अलग से हिंदू राष्ट्र की घोषणा कर देने का समय आ गया है। इसको लेकर 8 दिसंबर को सेक्टर 17 स्थित प्लाजा में बड़ा प्रदर्शन करने की भी तैयारी की गई है। उन्होंने CNE News से बात करते हुए जो कहा, हैरान करने वाला है। तो सुनते हैं रामवीर भट्टी को।
जय श्री राम। सनातनी की बात आपने की तो मेरा स्पष्ट, बिल्कुल स्पष्ट इसमें कहना है कि सारे देश के अंदर, और आपने सब धर्मों की बात मैं नहीं करता, एक धर्म के लोग तो हैं जो प्रताड़ित कर रहे, जो हिंदुओं की बहन बेटियों की आबरू लूट रहे, जो हिंदू के जो मंदिर हैं, जो जो मंदिर हैं, इस्कॉन मंदिर है, इन उनके संस्थान हैं, उनको लूट रहे। कोरोना का जो का पीरियड था सारे देश के अंदर वैश्विक महामारी थी, इस्कॉन के सोलह सौ वहाँ पर मंदिर हैंगे जो बांग्लादेश के अंदर, उन लोगों ने बिना किसी भेदभाव के जो आज लोग इसको उनके मंदिरों को जला रहे, हिंदुओं की बहन बेटियों को आबरू लूट रहे, उनके जो संस्थान है, जो उनके प्रतिष्ठान है, उनको लूट रहे, उनको जलाया जा रहा। और यहाँ तक जो शिक्षा देने का भी काम करते थे वहाँ पर उनसे ज़बरदस्ती इस्तीफे लिखवाए जा रहे। ये मैं समझता हूँ कि इसको हर जो हिंदू है, जो हर सनातनी है, उसके अंदर जरा सा भी जो गैरत है, तो मैं समझता हूँ कि आठ तारीख को सनातन सुरक्षा समिति के नाम से जो एक संगठन है, पूरी तरीके से गैर राजनीतिक है, वो अब पूरी तरीके से गैर राजनीतिक है। चंडीगढ़ के अंदर भी एक बहुत बड़ा प्रदर्शन हो रहा, प्लाजा है, उस प्लाजा के अंदर आकर करके जो बांग्लादेश के हिंदुओं के साथ है, चाहे अहमदिया समुदाय है, चाहे वहाँ सिख समुदाय के लोग हैं, उनके ऊपर जो ये घोर अत्याचार हो रहा, उनके प्रति अपना समर्थन करने के लिए सब लोग एकजुट हों, ऐसा मेरा स्पष्ट मानना। दूसरी बात, आपने जो भाजपा के नाते कही, भाजपा के नाते भी मैं वही बात कहता हूँ और सनातनी के भी नाते मैं वही बात कहता हूँ कि एक समुदाय वो पूरे तरीके से, अब पूरे तरीके से, चाहे इस देश के अंदर हो, चाहे बांग्लादेश के अंदर हो, चाहे पाकिस्तान के अंदर हो, एक ही मेंटालिटी है, एक ही सोच है। ज़्यादातर लोग, सबको नहीं मैं कहता, दो तीन चार परसेंट लोग सही भी हैं, राष्ट्रवादी भी हैं, ये भी चाहते हैं कि मिलकर कर के चलें, भाईचारा कायम रहे। नहीं, ज़्यादातर जो लोग हैं आज यही है कि किस तरीके से जो हिंदू है अब इसको ख़त्म किया जाए और इनको, इनका धर्म परिवर्तन करवा करके इनकी जो बहन बेटियां हैं, अब इन बहन बेटियों के साथ ड्रामेबाजी कर करके किस कहीं लव जिहाद के नाम पर और कहीं झूठे बांधते हैं ये मौड़ी बाँध का हाथ में तिलक लगा लगा कर करके बहन बेटी को भ्रमित करने का ये लोग काम करते हैं। तो मैं समझता हूँ कि जितने सनातनी हैं, जितने हिंदू भाई हैं, अब जितने हिंदू भाई हैं, उन सब लोगों को जागना चाहिए, जागृत होना चाहिए और ये आवाज़ उठानी चाहिए कि जो बांग्लादेश के अंदर हो रहा वो ठीक नहीं है। और बांग्लादेश के अंदर जो आप कर रहे उनके साथ दुनिया के अंदर, मैं चंडीगढ़ की बात नहीं करता, दुनिया के अंदर भी जहां कहीं भी है उनको एकजुट होकर उनके प्रति समर्थन अपना व्यक्त करना चाहिए।
जिस तरह से आपने कहा कि वहाँ पे अत्याचार जारी है बांग्लादेश में, तो क्या भारत को ऐसी परिस्थिति में हिंदू, सिख, ईसाई और भी जो वहाँ पे अल्पसंख्यक हैं उनके साथ जो हो रहा है अटैक कर देना चाहिए भारत को?
ऐसा ये बड़ी बात है जो आप अटैक की बात कर रहे, वो ना मेरे कहने से या मेरी उसमें नहीं है वो बात करने का, वो सरकार नीतिगत निर्णय होता है। अब वो सामरिक विषय है, उसके ऊपर तो सरकार का जो दृष्टिकोण है, पार्टी के बड़े लोग हैं वही कहेंगे। पर मैं इतना जरूर कहता हूँ कि हिंदुस्तान को आप बात छोड़ दो, बांग्लादेश के अंदर चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो और या हिंदू हो, वो अल्पसंख्यक है, वहाँ अल्पसंख्यक है, सबको वहाँ के जो अल्पसंख्यक है उनके प्रति अपना समर्थन करने के लिए प्रोटेस्ट, प्रदर्शन, मुजाहरे करने ही चाहिए। जो वहाँ पर शेख हसीना की सरकार थी, आंदोलन शुरू वहाँ पर जो था वो आंदोलन शुरू हुआ था आरक्षण को लेकर करके। इसका ना कुछ हिंदू का था, ना सिख का था, ना ईसाई का कोई मुद्दा था। हालात ऐसे पैदा हुए बांग्लादेश के अंदर, जो वहाँ की प्रधानमंत्री थी उनको वहाँ से भाग कर आना पड़ा। और जैसे ही वो आंदोलन था सरकार के खिलाफ, वहाँ से शेख हसीना की वहाँ से जैसे ही सत्ता गई उनकी, उनको देश से निर्वासित होना पड़ा। उसी टाइम वो सरकार के बजाय वो हिंदुओं के खिलाफ हो गया, अल्पसंख्यकों के खिलाफ हो गया। इसलिए मैं तो समर्थन की बात इसलिए कह रहा है कि सब लोगों को उनका समर्थन करना चाहिए,
करना चाहिए। जिस तरह से चीन के साथ हमने एक नारा दिया था उस टाइम कि हिंदी चीनी भाई भाई, उसके बाद चीन ने जो किया, फिर बांग्लादेश को अलग होने में जो इकहत्तर में यानी उन्नीस सौ इकहत्तर में जो हुआ, बांग्लादेश को अलग किया गया। और बांग्लादेश भी अब जो भाई भाई की बात करते थे अब दुश्मन दुश्मन की बात कर रहे हैं। आखिरकार ये कैसा, कैसी स्थिति है कि हम जिसको भी समर्थन करते हैं वो कुत्ते के तरह फिर काटने के लिए दौड़ते हैं, जैसे पहले चीन और अब बांग्लादेश।
आपने उन्नीस सौ इकहत्तर की बात की, इंदिरा गांधी जी देश की प्रधानमंत्री थी। उस टाइम जो उनका नीतिगत उन्होंने निर्णय लिए, उस टाइम देश के भारतीय जनता, भारतीय जनसंघ के नेता श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी थे। और उन्होंने क्या था उस टाइम, इंदिरा गांधी देश की प्रधानमंत्री के साथ साथ ये दुर्गा का अवतार है, उस टाइम क्या था।
आपने जो दूसरी बात कही, हिंदी चीनी की बात जो कही थी, मैं तो उसको अच्छा नहीं मानता। अगर मैं अच्छा नहीं मानता, बांग्लादेश बनाने वाले कौन थे? नब्बे हज़ार जो सैनिक थे, जो बांग्लादेश के, जो पाकिस्तान की सेना थी वहाँ पर, जो बांग्लादेश के लोगों के ऊपर अत्याचार कर रहे थे, जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा वहाँ पर गए थे, इंदिरा गांधी ने उनको वहाँ भेजा, जाकर के नब्बे हज़ार सैनिकों, बल्कि इक्यानवे हज़ार जो पाकिस्तानी सैनिक थे उनको घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया था। पर एक बात मैं आज आप लोग, आपके माध्यम से सब लोगों को मैं कहना चाहता हूँ, भाई साहब उस टाइम भी जो आरएसएस के परम श्रद्धेय उस टाइम के सरसंघचालक जी थे, उन्होंने क्या था कि हम सांप को दूध पिला रहे, आज इनकी ज़रूरत है। साढ़े सात लाख लोगों का उस टाइम जो पाकिस्तान के सेना थी, उन्होंने वहाँ पर उनका हत्या की, हत्या की उनकी। जो आज बांग्लादेश के लोग जो हिंदुओं के साथ अत्याचार कर रहे, सिखों के साथ अत्याचार कर रहे, जो ईसाइयों की बहन बेटियाँ उनके साथ जो अत्याचार कर रहे, उन लोगों ने उनकी बहन बेटियों के साथ बलात्कार किया था। उस टाइम में तो हम बिल्कुल देखना भी नहीं चाहते थे। कहते हम पाकिस्तान के लोगों को, पाकिस्तान की पैरामिलिट्री फोर्स को, पैरा की आर्मी को देखना नहीं चाहते थे। आज जो उनके साथ हुआ था और जो उस टाइम हिंदुस्तान के लोग, हिंदुस्तान की उस टाइम की सरकार, हिंदुस्तान की आर्मी उस टाइम जो उनके साथ खड़ी थी, आज जो उनके साथ सलूक हुआ था वो हम लोगों के साथ कर रहे। ये जितनी इसकी निंदा की जाए उतनी कम है।
इसको लेकर के चंडीगढ़ में जो आपने कहा कि सनातनियों की ओर से एक प्रोग्राम रखा गया है ताकि बांग्लादेश में जो हो रहा है उसका विरोध हो, वो कहाँ पे है, कब है और क्या इसकी रचनाएँ क्या की गई हैं इसमें?
ऐसा है, 8 दिसंबर को रविवार का दिन है और जो सेक्टर सतारा का प्लाजा है, प्लाजा के अंदर वहाँ पर इकट्ठे होंगे, अपना रोष प्रदर्शन करेंगे। वहाँ पर रोष प्रदर्शन कर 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 के अपना विरोध प्रोटेस्ट जो है ना उसको दर्ज करेंगे और उसके बाद तय करेंगे कि हम लोग राष्ट्रपति महोदय के नाम, प्रधानमंत्री जी के नाम एक ज्ञापन देंगे कि राष्ट्रपति राज्यपाल महोदय जी के माध्यम से देंगे या डिप्टी कमिश्नर के माध्यम से देंगे, ये अभी तय करने हैं। आप जो कह रहे उस दिन 8 तारीख को ये कोशिश है कि जिसके अंदर जरा सा भी जज्बा है, जिसके अंदर इस समाज के साथ, और मैं तो समाज की भी बात नहीं करता, मैं बल्कि मानवता की बात करता हूं, वहां जो मानवीय जो <clears throat> मूल्य हैं उनका हरण हो रहा और उनका अपहरण हो रहा, उनके साथ बलात्कार हो रहा, तो जिनको उनके किसी के अंदर जरा दर्द है तो चंडीगढ़ की सब जनता से, बल्कि मैं चंडीगढ़ की नहीं, मैं तो ट्राई सिटी के कहता हूँ, जिसमें चंडीगढ़ के लोग हैं, मोहाली के लोग हैं, पंचकुला के लोग हैं, इसमें नए गांव के लोग हैं, जीरकपुर के लोग हैं, सब लोग आए और अपना ज़बरदस्त वहाँ एक प्रोटेस्ट कर कर करके उन लोगों को ये कहें कि आपके साथ हिंदुस्तान के साथ साथ चंडीगढ़ शहर भी, चंडीगढ़ का जो ट्राई सिटी है वो आपके साथ है।
कुछ लोगों का यह भी कहना है कि जो बांग्लादेश में जो हिंदू वाला जो क्षेत्र है, जिस तरह से पाकिस्तान को बांग्लादेश से अलग बना करके अलग किया गया, उसी तरह से बांग्लादेश से भी एक जो हिंदू संख्या, बाहुल संख्या है, उस क्षेत्र को अलग किया जाए, कहाँ तक सहमत होंगे?
बिल्कुल होना चाहिए। एक करोड़ से ज़्यादा की हिंदुस्तान की हिंदू की आबादी है वहाँ पर। बांग्लादेश के अंदर एक करोड़ से ज़्यादा की आबादी है। और एक बात मैं आपके चैनल के माध्यम से जो लोग सब मेरे भाई बहन सुनेंगे, उनसे मैं एक बात करना चाहता हूँ। जिस टाइम देश का विभाजन हुआ, उस विभाजन के समय बांग्लादेश और पाकिस्तान उस टाइम दोनों एक थे। साठ लाख की आबादी थी उस टाइम बांग्लादेश और पाकिस्तान के अंदर हिंदुओं की। आज वहाँ पर घट कर करके वो तेईस लाख की आबादी है इसके अंदर, पाकिस्तान के अंदर। बांग्लादेश के अंदर ज़रूर पहले पहले अच्छा वहाँ पर चलता रहा। शेख हसीना की जब जब सरकार आई तब तब अच्छा होता रहा। जिस टाइम जिया उर रहमान की जो बेटी थी खालिदा जिया, जैसे जैसे वहाँ पर उनकी सरकार आई हिंदू के ऊपर अत्याचार होते रहे। और जो मैं दूसरी बात जहाँ से मैंने बात शुरू की, हिंदुस्तान के अंदर एक करोड़ कुछ मुसलमान थे, आज हिंदुस्तान के अंदर 22 से 23 करोड़ की आबादी है। यहाँ पर तो घट रहे और वहाँ पर हिंदू घट रहे, यहाँ बढ़ रहे। एक करोड़ से 22 लाख हो गए, 22 करोड़ हो गए, और वहाँ पर जो 60 लाख थे, 60 लाख से 23 लाख रह गए कुछ, अब 23 लाख कुल रह गए। इसलिए पूरे तरीके से ये अपनी तरफ से कोशिश करते हैं धर्मांतरण करो, बहन बेटियों के साथ जबरदस्ती करो, उठा कर के निकाह करो इनके साथ, और नहीं तो भाई साहब जाओ आप। यही तो सीए कानून था, यही तो मोदी जी लेकर कर गए थे, जिसके जो तथाकथित धर्मनिरपेक्ष दल हैं आज भारतीय इसमें हिंदुस्तान के अंदर भी, मैं उनसे भी एक विनती करना चाहता हूं, जरा सी कहीं कोई बात हो जाए, कोई बात हो जाए, इनको एक समुदाय है, इनको वो दिखाई पड़ता है। जो, जो और हम आज जिनको बहुसंख्या कहते हैं, हम लोगों की हालत यह है कि एक ही दल है, वो सिर्फ तो सिर्फ बात करता है जो बहुसंख्यक की बात है। नहीं तो जो लोग, चाहे इसमें मुलायम सिंह यादव की पार्टी हो, चाहे लालू यादव पार्टी की पार्टी हो, चाहे आप इनके आम आदमी पार्टी हो, आम आदमी पार्टी का तो जो कन्वीनर है वो कहते हैं भाई साहब हिंदुओं को हिंदुओं को स्कूलों में हिंदुओं के बच्चों को कुरान पढ़ानी चाहिए। हम कहते हैं पढ़ाओ, कोई बात नहीं, कोई इस बात नहीं। अरे हम ये कहते हैं उनके बीच में आप गोल्ड टोपी ओढ़ करके ये बात कहते हो, हम लोगों को तो आप ज्ञान दे रहे, जरा उनके अंदर किसी मस्जिद के अंदर किसी मदरसे के अंदर बैठ करके आप ये क्यों नहीं कहते भाई साहब कि महाभारत और गीता गीता और इस, ये, इनको इनको भी पढ़ाओ, मुसलमानों के इसमें जो मदरसे हैं उसमें बच्चों को पढ़ाओ। इतनी इनके अंदर जरूरत नहीं है, सिर्फ तो सिर्फ। और कुछ मतलब मेरे तो बल्कि रोष है इस बात को लेकर के, हिंदू समाज से भी रोष है कि भाई साहब जो बात करते हैं हिंदू समाज की बात करते हैं, जो सनातन की बात करते हैं, आप लोग उसके उनके साथ नहीं चलते।
और इन लोगों के साथ चलते हो, आपके ऊपर कोई अन्याय हो जाए, अत्याचार हो जाए, आपकी बहन को, आपकी बेटी को कोई उठा कर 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 ले जाए, कोई अत्याचार करो उनके साथ, सरे बाजार रास्ते में उनकी बाजू पकड़ लें, जब रेडी पक वो इनसे सामान कुछ खरीदने के लिए जाते हैं तो कुछ नहीं, कोई उनको नहीं लगता। और जो दूसरा समुदाय जिसके वकील बनकर के घूमते हैं, अक्षय ये ये क्या ममता बनर्जी हो भाई साहब, तो बिल्कुल नहीं बोलते। हम लोगों के साथ तो अल्पसंख्यकों से भी बुरा ये लोग, इन लोगों ने व्यवहार कर रखा है, इस समाज को इन लोगों ने बांट दिया।
आपसे एक अंतिम सवाल है, क्या बांग्लादेश को टुकड़ा कर देना चाहिए?
हाँ।
हाँ और ना में ही जवाब चाहिए।
बिल्कुल करने चाहिए, अब बांग्लादेश के टुकड़े टुकड़े कर देने चाहिए, जहां ताकि जो हिंदू हैं वो वहां सुरक्षित, अपनी सरकार हो, अपनी सत्ता हो, अपना पीएम हो, अपना राष्ट्रपति हो। मतलब एक मेरी व्यक्तिगत राय है, मुझे इस बात को कहने में कोई संकोच नहीं, कोई झिझक नहीं, बांग्लादेश के टुकड़े करने चाहिए, तब भी जाकर करके वहां पर हिंदू सुरक्षित होगा। आज तब भी वहां अपने जो मंदिर हैं, अपने वहाँ जो अपने स्कूल कॉलेज हैं, अपने वहाँ पर जो अपने जो, जो लोग हैं, चाहे इस्कॉन के हैं, चाहे और जितने भी, चाहे राधा स्वामी हैं या फिर नाथू के डेरे हैं, तब भी वहाँ सुरक्षित रह पाएंगे। नहीं तो जो सरकार, जो आंदोलन सरकार के खिलाफ ना होकर करके सत्ता पलटते ही वो आंदोलन सीधे सीधे सनातन के खिलाफ हो गया। इसलिए मेरी स्पष्ट राय है कि टुकड़े कर देने चाहिए।
तो बांग्लादेश के टुकड़े टुकड़े कर दिए जाने चाहिए, क्योंकि वहाँ पे अब हालात कुछ ऐसे ही हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका बात करने के लिए।
नमस्कार, नमस्कार, बहुत धन्यवाद आपका जी।
CNE News के साथ बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।